Hello friends, मैं हूं केपी सिंह, आप देख रहे हैं मेरा चैनल पढ़ोगे तो बढ़ोगे। अगर आप सीखना चाहते हैं रोज़ कुछ नया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आप तक पहुंचे वीडियो सबसे पहले। तो मैं लाया हूं आपके लिए class 12 एक्सरसाइज 3B का Part 7, जिसमें हम लोग शुरू करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 18 से। उससे पहले आपको हम बता देते हैं कि नया बैच स्टार्ट हो चुका है 2022-23 क्लास ट्वेल्थ के लिए। तो जिन बच्चों को बैच ज्वाइन करना है वो शाम को 7 बजे डेली वीडियो उनको मिल जाएगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर व्हाट्सएप ग्रुप पर ज्वाइन होना चाहते हैं तो व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करें, जिससे आपको ग्रुप पर जोड़ दिया जाएगा, जिसमें आप अपना नाम और क्लास लिखकर भेज दें। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 18 से। देखिए क्वेश्चन नंबर 18 में दो पार्ट दे रखे हैं। क्वेश्चन नंबर 18 का पार्ट 1 कह रहा है x प्लस वाई बराबर आव्यूह 7 0 2 5 और x माइनस वाई बराबर 3 0 0 3। ये समीकरण नंबर फर्स्ट है और ये समीकरण नंबर सेकंड है। यहाँ पर देखिए हमको प्लस का y और माइनस का y दिया गया है, तो हम क्या करेंगे, समीकरण को समीकरण first plus second, x plus Y बराबर 7 0 2 5, x माइनस वाई बराबर 3 0 0 3। तो अब देखिए माइनस सॉरी जोड़ना है तो चिन्ह पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, ऐसे देखिए डायरेक्ट कि प्लस का वाई और माइनस का वाई क्या हो जाएंगे, कट जाएंगे और एक्स एक्स आ जाएगा टू एक्स बराबर। यहाँ दोनों आव्यूह को हम क्या करेंगे, जोड़ देंगे। तो सात में तीन जुड़ गया, सात में तीन जुड़ जाएगा तो दस आ जाएगा और जीरो में जीरो जुड़ेगा तो जीरो आ जाएगा, दो में जीरो जुड़ेगा तो दो आ जाएगा, पाँच में तीन जुड़ेगा तो आठ आ जाएगा। ये टू एक्स का मान आ गया। इधर साइड में लगा देते हैं। और अब देखिएगा कि अगर टू एक्स का मान आ गया है तो एक्स का मान कितना हो जाएगा, एक्स का मान आ जाएगा एक बटे दो आव्यूह दस जीरो दो आठ। तो दस बटे दो, जीरो बटे दो, दो बटे दो, आठ बटे दो। तो दस बटे दो पाँच, जीरो बटे दो जीरो, दो बटे दो एक और आठ बटे दो चार। तो ये आ गया x का मान। अब हम क्या करेंगे, x को उठाकर समीकरण फर्स्ट में रख देंगे। तो लिखेंगे x का मान समीकरण फर्स्ट में रखने पर, तो समीकरण फर्स्ट में x का मान रखिए। देखिए समीकरण फर्स्ट है कहाँ पर, ये समीकरण फर्स्ट है, इसमें आप x का मान रख दीजिए। तो x का मान है पाँच जीरो एक चार प्लस वाई बराबर सात जीरो दो पाँच, वाई बराबर सात जीरो दो पाँच में से घटाएंगे। देखिए ये आव्यूह इधर प्लस में, इधर कहाँ में जाएगा, माइनस में। ये आव्यूह इधर कहाँ में आएगा, माइनस में आ जाएगा। पाँच जीरो एक चार। तो फाइनल आंसर आ जाएगा सात में से सात में से पाँच गए दो, जीरो में से जीरो गए जीरो, दो में से एक गया एक, पाँच में से चार गया एक। तो ये आ गया आव्यूह वाई का मान। तो इस तरीके से हम लोग इसको लगा सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि बहुत अच्छी तरीके से आपको समझ में आ गया होगा। चलिए बढ़ जाते हैं इसके सेकंड पार्ट पर और देखते हैं क्या कह रहा है इसके सेकंड पार्ट में। तो सेकंड पार्ट में देखिए बोल रहा है two x plus three y बराबर दो तीन चार जीरो और दूसरा समीकरण दे रखा है three x plus two y दो माइनस दो माइनस एक पाँच। ये दिया गया समीकरण नंबर दो। अब यहाँ पर देखिए ध्यान से कि कैसे इसको हल करेंगे। हमको यहाँ पर two x plus three y का मान दे रखा है और three x plus two y का मान दे रखा है। एक्स का गुणांक यहाँ दो है, यहाँ तीन है। तो सबसे पहले हम एक्स के गुणांक को सेम टू सेम करेंगे। तो लिखेंगे समीकरण फर्स्ट को तीन से गुणा करेंगे और घटाएंगे सेकंड को, वो भी दो से गुणा करके। तो तीन से गुणा करेंगे तो क्या बन जाएगा, छः एक्स प्लस नौ वाई बराबर तीन दूनी छः, तीन तिया नौ, तीन चौकू बारह और जीरो। यहाँ दो से गुणा करेंगे तो क्या बन जाएगा, दो एक्स प्लस चार वाई, दो दूनी चार माइनस चार माइनस दो और दस। अब दोनों समीकरणों को हम क्या कर लेंगे, घटा लेंगे। तो माइनस माइनस और यहाँ भी आ जाएगा माइनस, छः एक्स प्लस का छः एक्स माइनस का कट जाएगा, नौ वाई में से चार वाई चले जाएंगे तो क्या बचेगा, पाँच वाई बराबर, पाँच वाई बराबर आ जाएगा। देखिए दोनों आव्यूह को हमें घटाना है, तो आपको दिखाते हैं, छः में से चार चले गए तो दो बचेगा, नौ में चार जुड़ गए तो तेरह, बारह में दो जुड़ गए चौदह, जीरो में दस घट गए माइनस दस। अब देखिए y का मान क्या आ जाएगा, दो बटे पाँच, तेरह बटे पाँच, चौदह बटे पाँच और माइनस का दस बटे पाँच अर्थात माइनस का दो। तो इस तरीके से हमारा y का मान आ जाएगा। अब हम क्या करेंगे, y का मान समीकरण सेकंड में रखेंगे। देखिए यहीं पर साइड में लगाते हैं इसको, क्या लिखेंगे, y का मान समीकरण सेकंड में रखने पर, तो क्या बन जाएगा, थ्री एक्स प्लस टू और y का मान रख दीजिए दो बटे पाँच, तेरह बटे पाँच, चौदह बटे पाँच और माइनस दो। दो माइनस दो माइनस एक और पाँच। क्लियर है। अब देखिए क्या करेंगे, यहाँ पर हम गुणा कर लेंगे। थ्री एक्स दो से गुणा करेंगे तो चार बटे पाँच, तेरह दूनी छब्बीस बटे पाँच, चौदह दूनी अट्ठाईस बटे पाँच और दो दूनी चार, माइनस का चार बराबर दो माइनस दो माइनस एक और पाँच। अब हम क्या करेंगे, इस आव्यूह को उधर भेज देंगे माइनस में, तो थ्री एक्स बराबर दो माइनस दो माइनस एक पाँच, माइनस चार बटे पाँच, छब्बीस बटे पाँच, अट्ठाईस बटे पाँच और चार। अब दोनों को हम घटाएंगे तो क्या लिखेंगे, देखिए दो में से चार बटे पाँच घटाना है हमको, तो पाँच दूनी दस, दस में से चार गए छः बटे पाँच, माइनस के दो में से माइनस का छब्बीस बटे पाँच, तो पाँच दूनी दस, माइनस दस, माइनस छब्बीस, माइनस का छत्तीस बटे पाँच। अब आगे बढ़ जाएंगे और यहाँ पर हम घटाएंगे माइनस एक और माइनस अट्ठाईस बटे पाँच, तो पाँच एकम पाँच, माइनस का पाँच, माइनस का अट्ठाईस, माइनस का तैंतीस बटे पाँच और फिर प्लस का पाँच, प्लस का चार, प्लस का नौ। अब देखिए x बचा लेंगे तो तीन कहाँ जाएगा, छः बटे पाँच तिया पंद्रह, माइनस का छत्तीस बटे पाँच तिया पंद्रह, ये तीन बटे में आ रहा है सबके, माइनस का तैंतीस बटे पंद्रह और नौ बटे तीन, तीन दूनी छः, तीन पचे पंद्रह, तीन बाराम और तीन पचे पंद्रह, तीन ग्यारह और तीन पचे पंद्रह, तीन तिया नौ, तीन एकम तीन। तो x का मान कितना आ जाएगा, दो बटे पाँच माइनस बारह बटे पाँच माइनस ग्यारह बटे पाँच और तीन। ये आ गया हमारा x का मान। तो इस तरीके से हम लोग इसको लगा सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। चलिए बढ़ जाएंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर उन्नीस की तरफ।
तो क्वेश्चन नंबर 19 में क्या कह रहा है, x तथा y का मान ज्ञात कीजिए। यदि y का मान दे रखा है तीन दो एक चार और टू एक्स प्लस वाई का मान क्या दे रखा है, ये समीकरण नंबर एक है। टू एक्स प्लस वाई का मान है एक जीरो माइनस तीन दो, ये समीकरण नंबर दो दे रखा है। तो y का मान समीकरण सेकंड में रखने पर में रखने पर तो दे रखा है टू एक्स प्लस वाई की जगह पर आ जाएगा तीन दो एक चार, एक जीरो माइनस तीन दो, टू एक्स का मान आ जाएगा एक जीरो माइनस तीन दो माइनस तीन दो एक चार। तो दो एक्स बराबर एक में से तीन गए माइनस का दो, जीरो में से दो गए माइनस का दो, माइनस का तीन और माइनस का एक माइनस का चार, दो में से चार गए माइनस का दो। अब देखिए x बराबर आ जाएगा माइनस का दो बटे दो, माइनस का दो बटे दो, माइनस का चार बटे दो और माइनस का दो बटे दो। ये सरल हो जाएगा, ये ये और ये सरल हो जाएगा। तो सरल होकर आंसर क्या बन जाएगा, माइनस एक, माइनस एक, माइनस दो और माइनस एक। तो इस तरीके से हम x का मान ज्ञात कर सकते हैं। चलिए बढ़ जाते हैं क्वेश्चन नंबर बीस की तरफ।
X तथा y ज्ञात कीजिए यदि दो आव्यूह एक तीन zero x plus Y zero एक दो बराबर पाँच छः एक आठ। अब यहाँ पर देखिए क्या करना है, हमें x और y का मान बताना है। तो यहाँ पर पहले दो के अंदर गुणा करा देंगे, दो छः जीरो दो x plus Y zero एक दो बराबर पाँच छः एक आठ। अब हम दोनों आव्यूह को जोड़ेंगे तो दो प्लस वाई छः में जीरो जुड़ गया छः, जीरो में एक जुड़ गया एक, और टू एक्स में टू जुड़ गया तो टू एक्स प्लस टू। इसके बराबर में आव्यूह दे रखा है पाँच छः एक आठ। अब हम क्या करेंगे, तुलना करेंगे। तो लिखेंगे तुलना से, तो तुलना से टू प्लस वाई बराबर क्या, पाँच, वाई बराबर पाँच माइनस दो अर्थात तीन। तो ये आ गया हमारा y का मान। और इसकी इससे तुलना कर लेंगे, टू एक्स प्लस टू बराबर आठ, टू एक्स बराबर आठ माइनस दो, एक्स बराबर छः बटे दो तीन। तो x का मान भी आ गया कितना, तीन। तो इस तरीके से हम लोग क्वेश्चन नंबर बीस लगा सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर मेरा बताया हुआ आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर आपने अभी तक मेरे व्लॉग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसका लिंक भी मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है।
तो आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ। Thank you for watching.